Hi friends, welcome to my channel. आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ milkcake बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से सिर्फ दूध से बन जाती है। ये मिठाई बाज़ार की मिठाई इस बार मत लेकर आइएगा, होली पर घर में बनाइएगा अपने लिए मिठाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी ये रेसिपी।
यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ लीटर ये दूध। ये गाय का दूध है, आप कोई भी दूध ले सकते हैं, भैंस का या गाय का या डेयरी का, जो भी अमूल दूध, जो भी दूध लेना चाहें आप वो ले सकते हैं। इसे हमें गर्म करना है। इसे बॉईल करके हम इसे हाफ कर लेंगे, इतना गर्म करना होगा हमें इसे। तो बीच बीच में कलची चलाते रहें ताकि नीचे लगे नहीं ये, इस बात का ध्यान रखें। तो इस तरह से हम इसे गर्म कर लेंगे हिलाते हुए। आप, आपके पास गाय का दूध अवेलेबल नहीं है तो आप अमूल का दूध, जो भी बाज़ार में पैकेट का दूध मिलता है आप उससे भी बना सकते हैं। उससे भी बिल्कुल वैसा ही हमारी milkcake बन के तैयार होती है, उसमें कोई भी फ़र्क नहीं होता है। ये देखिए हमने इसे बॉईल कर लिया है, बिल्कुल हाफ होने लग गया है ये बॉईल होकर। ये देखिए अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। ये मैंने आधा से भी थोड़ा सा कम नींबू का रस लिया है, मतलब एक और इसमें पानी डाल लिया है। तीन से चार चम्मच पानी है इस नींबू के रस में। नींबू का रस हमें थोड़ा ही डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, इसका हमें खट्टापन नहीं आना चाहिए। और ऐसे दूध को भी हमें फाड़ना नहीं होता है, हम इसे मिक्स करते रहेंगे साथ साथ में इस तरह से। बस हमें इसको दूध थोड़ा सा क्रम्बल हो जाए, बस इसीलिए हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे। ये देखिए, चाहे तो आप इसमें दही भी डाल सकते हैं, एक बड़ा चम्मच दही आप इसमें डालेंगे तभी भी इसका सेम ही टेस्ट होगा। या फिर आपके पास अगर नींबू सत है तो वो भी डाल सकते हैं। ये बिल्कुल आपकी चॉइस के ऊपर है कि आप क्या डाल रहे हैं। और अगर नींबू भी डालें तो उसमें पानी डालकर डालें ताकि इसका नींबू का खट्टापन इसमें ना आए। अब इसे मिलाते रहेंगे, इस तरह मिक्स करते हुए इसे बनाएंगे आप। ये देखिए, ये देखिए क्रम्बल होने लग गया हमारा दूध। ये देखिए आप देख पा रहे हैं, ये क्रम्बल होने लग गया है। तो यही टेक्सचर हमें चाहिए है milkcake बनाने के लिए। एकदम इस तरह से हम इसे, इसका जितना भी पा, पानी है इसका दूध के अंदर जितना भी, वो हम लिक्विड इसका थोड़ा और जला लेते हैं। इसे हाई फ्लेम पे बना रहे हैं हम, तो इसे कलची से चला रहे हैं। कलची से चलाते हुए बनाते रहें ताकि, क्योंकि नीचे लगने का फिर डर होता है जब दूध गाढ़ा हो जाता है हमारा। तो इसे लगातार कलची से इस तरह से चलाते रहें। ये देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। ये देखिए एकदम मिल मिक्स होने लग गया है। ये देखिए अब इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच घी, देसी घी डालिए और साथ में चीनी डालेंगे।
ये मैंने पीसी हुई चीनी ले ली है। आपको कोई वो नहीं है कि पीसी हुई चीनी लेनी है आपको। आप जो रेगुलर चीनी रहती है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये दो चम्मच, दो टीस्पून जितनी ही चम्मच मैंने यूज़ की है इसमें। इसमें ज़्यादा चीनी की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि दूध में एक अपने आप में एक मिठास होती है और इस milkcake में ज़्यादा मीठा भी अच्छा नहीं लगता है। अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा मीठा डाल सकते हैं, ये बिल्कुल आपकी चॉइस के ऊपर है। मैं यहाँ पर थोड़ा कम ही मीठा डाल रही हूँ क्योंकि इसकी क्वांटिटी भी बहुत कम हो गई है। ये देखिए जलकर दूध एकदम वन फोर्थ रह गया। तो ये देखिए ये यहाँ पर आपस में बाइंड होने लग गया है, मतलब हमारा milkcake प्राय प्राय तैयार हो गया है। ये बहुत ही अच्छा लगता है, आप ज़रूर इस त्यौहार पे अपने घर पर बनाएं, क्योंकि बाज़ार से जो हम मिठाइयाँ लाते हैं उसमें कितना कुछ मिला होता है, कुछ हमें पता नहीं होता है। आजकल तो इतनी बना मिलावटी मिठाइयाँ चल रखी हैं कि आपका पेट ही ख़राब हो जाता है। तो घर में ही इस होली पर ज़रूर ये दूध से ही मिठाई बनाएं घर पर। बच्चे दूध पीना नहीं चाहते हैं तो इन्हें इस तरह से दूध पे दूध की बनी हुई मिठाई खिलाएं, तो कि हेल्दी भी रहती है। तो ये हमारी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है हमारी मिठाई ये, और टेस्ट में बिल्कुल बाजार जैसी milkcake लगती है ये। ये चीनी का भी पानी जल गया है, ये देखिए चीनी हल्का हल्का पानी छोड़ देता है जैसे हम चीनी डालते हैं तो। चीनी का भी पानी बिल्कुल हमने जला लिया है। आप चाहें तो इस पॉइंट पे भी आप इसे जमा सकते हैं, तो इसमें मॉइस्चर थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। अगर थोड़ा आप ज़्यादा जलाएंगे तो उसमें मॉइस्चर थोड़ा सा कम हो जाएगा। आप जैसे बाज़ार की मिठाई में देखते हैं तो उसमें मॉइस्चर थोड़ा सा ज़्यादा ही रहता है। तो हम इसे इस बंद कर लेंगे, चलाते रहेंगे इस तरह से लगातार, ताकि नीचे चिपके नहीं कढ़ाई में। ये देखिए हमने एक पैन ले लिया है, इसे मैंने थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लिया है ताकि चिपके नहीं। आप प्लेट भी ले सकते हैं अगर आपके पास इस तरह का बेकिंग टीन नहीं है तो। हम इसमें इसे ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे इस तरह से जमा देंगे। जैसे बाज़ार में milkcake आती है बिल्कुल वैसे ही शेप दे देंगे, रेक्टेंगुलर टाइप की। तो इस तरह से इसे दबाते हुए इसे हम इसे जमा देते हैं। ऊपर से पिस्ता से सजा देंगे यहाँ पर। आप इसे पहले ही इसे गार्निश कर लें क्योंकि फिर बाद में तो ये जम जाती है, फिर आप इसे गार्निश नहीं कर पाएंगे। तो गरम गरम में ही हम इसे पिस्ता से इसे डेकोरेट कर देते हैं और इसे हम ढक देते हैं। और ढककर एक गरम कपड़े से इसे एक से दो घंटे के लिए इसे इस तरह से छोड़ देंगे हम, ताकि ये सेट हो जाए। ये देखिए हमारी milkcake बनकर तैयार हो गई है। दो घंटे बाद मैंने इसे देखा है, देखिए एकदम बिल्कुल बाजार जैसी milkcake लग रही है ना, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। आप भी ज़रूर ट्राई करें इस त्योहारों में ये milkcake बनाना।